विकासखंड स्तर पर नवीन मिट्टी परीक्षण प्रयोगशालाओं के भवन एवं उपकरणों को युवा उद्यमियों एवं संस्थाओं को उपलब्ध कराने की स्वीकृति, मुख्यमंत्री डॉ. यादव की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद के निर्णय। लोकतंत्र सेनानियों की देश व संविधान के प्रति प्रतिबद्धता को नमन, मुख्यमंत्री डॉ. मोहन यादव। मुख्यमंत्री डॉ. यादव की अध्यक्षता में वंदे मातरम के गान के साथ आरंभ हुई मंत्रिपरिषद की बैठक। स्वास्थ्य क्षेत्र में मध्यप्रदेश को शीर्ष में लाने के लिए पूरे मनोयोग से कार्य करें, उप मुख्यमंत्री श्री शुक्ल। समुदाय की सहभागिता से अभियान को जन आंदोलन का रूप दें। दस्तक सह स्टॉप डायरिया अभियान का किया शुभारंभ, 25 जून से 31 अगस्त तक घर घर दी जाएगी दस्तक। आपातकाल में त्वरित चिकित्सकीय सेवाओं के लिए एयर एंबुलेंस उपयोगी, उप मुख्यमंत्री श्री शुक्ल। मऊगंज के श्री गोविंदलाल को सर्वप्रथम मिली पीएम श्री एयर एंबुलेंस की सुविधा, आयुष्मान कार्डधारी को मिली निःशुल्क सुविधा। सरकार का विरोध करने दिल्ली जाएंगे युवा कांग्रेस, बीजेपी मुख्यालय में सौंपेंगे घोटाला कर्मठ अवार्ड। एमपी युवा कांग्रेस का 27 जून को बीजेपी सरकार की शिक्षा नीति एवं शिक्षा माफियाओं के विरुद्ध संसद भवन का घेराव करेंगे। इस दौरान बीजेपी मुख्यालय में घोटाला कर्मठ अवार्ड सौंपेंगे। मोहन यादव सरकार का बड़ा फैसला, बावन साल बाद अब सीएम, मंत्री अपनी जेब से भरेंगे अपना इनकम टैक्स। मध्य प्रदेश सरकार ने बावन साल पुराना नियम बदल दिया है। अब मुख्यमंत्री और मंत्रियों की आय पर लगने वाला आयकर उन्हें अपनी जेब से भरना पड़ेगा। सरकारी खजाने से यह टैक्स नहीं भरा जाएगा। स्वास्थ्य विभाग को छह महीने में मिलेंगे बीस हजार स्टाफ, मंत्री ने की दस्तक सह डायरिया अभियान की शुरुआत। आने वाले वर्ष में बुंदेलखंड की टीम का एमपीएल में होगा सिलेक्शन, ग्वालियर में बोले महाआर्यमन सिंधिया। सीमांकन करने पहुंचे आरआई और पटवारी को ग्रामीणों ने बंधक बनाकर पीटा, थाने पहुंचकर बचाई जान। भोपाल शहर सरकार का बजट दो जुलाई को, जनता पर पड़ने वाला है भार। ऐसी ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए news digest metromirror.com.